भगवान शंकर का काल भैरव रूप, एक बार सुमेरु परवत पर बैठे हुए ब्रहमाजी के पास जाकर देवताओं ने उनसे अविनाशी तत्व बताने का अनुरोध किया, शिवजी की माया से मोहित ब्रहमाजी उस तत्व को न जानते हुए भी इस प्रकार कहने लगे, मै यही प्रवृती उन्निवृती का मूलाधार, सर्वलीन पूर्ण ब्रहमा हुँ ब्रहमाजी ऐसा की परमुनी मंडली में विद्यमान विश्णोजी ने उन्हें समझाते हुए कहा की मेरी आज्या से तो तुम स्रिष्टी के रच्यता बने हो, मेरा अनादर करके तुम अपन प्रभुत्व की बात कैसे कर रहे हो? इस प्रकार ब्रहमा और विश्णो अपना अपना प्रभुत्व स्थापित करने लगे और अपने पक्ष के समर्थन में शास्त्र वाक्य उद्गृत करने लगे, अन्ता वेदों से पूछने का निरने हुआ तो स्वरूप धारन करके आये चारो वेदों ने क्रमशा अपना मच्छे इस प्रकार प्रकट किया, रिकवेद जिसके भीतर समस्त भूत नहित है, तथा जिससे सब कुछ प्रवत्व होता है और जिससे परमात्व कहा जाता है, वह एक रूद्र रूप ही है, यजुर्वेद जिसके द्वारा हम सारी जनों को भरमाता है, जिससे योगी जन ढूंडते हैं, और जिसकी भांती से सारा संसार प्रकाशित होता है, वे एक त्रयंबग शिवजी ही है, अथर्ववेद जिसकी भक्ती से साक्षातकार होता है, और जो सब्यासुक्त, दुहा खतीत अनादी ब्रम्ह है, वे केवल एक शंकर जी ही है, विश्णु ने वेदों के इस कथन को प्रताब बताते हुए नित्य शिवा से रमन करने वाले, दिगंबर पीतवर्ण धूली धूसरित प्रेमनाद, कुवेटा धारी, सर्वा वेश्टित, व्रिपन वाही, निहसंग, शिवजी को पर ब्रहम मानने से इ ब्रहमा विश्णों की बुद्धी नहीं बदली, उस समय उन दोनों के मध्या आधी अंत्रहित एक ऐसी विशाल जोती प्रकट हुई कि उससे ब्रहमा का पंचम सिर जलने लगा, इतने में त्रिशूलधारी नीलोहित शिव वहां प्रकट हुए तो अज्यानतावश ब्रहम उन्हें अपना पुत्र समझ कर अपनी शरण में आने को कहने लगे। ब्रहमा की संपूर्ण बाते सुनकर शिव जी अत्यन्त कृद्ध हुए और उन्होंने तत्काल भैरव को प्रकट कर उससे ब्रहमा पर शासन करने का आदेश दिया। आग्या का पालन करते हुए भैरव अपनी बाईं उंगली के नखाग्र से ब्रहमा जी का पंचम सिर्काट डाला। भैभीत ब्रहमा शत्रुद्री का पाठ करते हुए शिव जी के शरण हुए ब्रहमा और विश्णों दोनों को सत्य की प्रतीती हो गई और वे दोनों शिव जी की महिमा का गान करने लगे। य उने के कारण काल भैरफ तथा भक्तों के पापों को ततकाल नश्ट करने वाला हुने के कारण पाप भक्षक नाम देकर उसे काशीपूरी का अधिपती बना दिया। फिर कहा कि भैरफ तुम इन ब्रहमा विश्णों को मानते हुए ब्रहमा के कपाल को धारण करके इसी के आ आजया से भरभ जी हात में कपाल लेकर जोँए काशी की ओर चले ब्रवहत्या उनके पीछे-पीछे होचली奶 विष्णों जीने उनकी स्थुती करती हुए उनसे अपने उनकी माया से मोहित नहोने का वर्धान मांग विष्णों जी ने ब्रहम ब्रम हत्या के भैरव जी के पीछा करने की माया पूछना चाही तो ब्रम हत्या ने बताया कि वह तो अपने आप को पवित्र और मुक्त होने के लिए भैरव का अनुसरण कर रही है। भैरव जी जो ही काशी पहुँचे त्यों ही उनके हाथ से चिम्ता और कपाल छूटकर प्रित्वी पर गिर गया और तब से उस स्थान का नाम कपालमोचन तीर्थ पड़ गया। इस तीर्थ में जाकर सविधी पिंडदान और देव पित्रितरपन करने से मनुष्य ब्रह्म हत्या के पाप से निवरित हो जाता है। तो दोस्तों ये जानकारी अच्छी लगी है। तो इस विडियो को जरूर शेर करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करे। जय भोलेना, धन्यवाद।